दोस्तों नमस्कार, स्वागत है हमारे YouTube channel Education Tak में। दोस्तों अभी अभी की बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही patliputra university की तरफ से। जी हां दोस्तों, जो भी छात्र अभी तक फ्रेश आवेदन नहीं किए थे, यानी कि छूट गए थे किसी भी कारणवश स्नातक में नामांकन के लिए उन्होंने ऑनलाइन आवेदन नहीं किया था, उन सभी को बहुत ही बड़ी मौका दिया है ppu ने, यानी कि patliputra university ने। इसके लिए डेट आपको जारी कर दिया गया, फिर से आपका पोर्टल है जो कि रीओपन किया जा रहा है और जो भी छात्र अभी तक आवेदन नहीं कर पाए थे वो आवेदन कर सकते हैं। और दोस्तों जो भी छात्र आवेदन कर चुके हैं उनका किसी भी मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया, यानी कि आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी किया गया, second merit list, third merit list और एक और आपका विशेष मेरिट लिस्ट जारी किया गया, किसी भी मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है तो उनका एडमिशन किस तरह से होगा, यानी कि spot admission कब से कब तक होगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के पास में शेयर कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इस तरह का अपडेट सबसे पहले देखने के लिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल के बेल घंटी को जल्दी से दबा लें। तो दोस्तों स्क्रीन पर आप लोग पेपर आर्टिकल को देख सकते हैं। सबसे पहले मैं दोस्तों आपको दिखा देता हूं, नीचे ये कब का न्यूज़पेपर है। तो देखिए यहाँ पर आपको हम डेट दिखा देते हैं लाइव प्रूफ के साथ। सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए वेडनेसडे 27 अक्टूबर 2021 का ये न्यूज़पेपर है, आप लोग प्रभात खबर में जाकर देख सकते हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं पूरी डिटेल के साथ। तो देखिए सबसे ऊपर में हेडिंग में दिया गया ppu यानी कि patliputra university स्नातक में नामांकन के लिए 31 अक्टूबर से 3 नवंबर तक करें आवेदन। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर देखिए नामांकन के लिए आवेदन करने के लिए यहाँ पर डेट दिया गया है 31 अक्टूबर से 3 नवंबर के बीच है, जो कि आप लोग आवेदन कर सकते हैं। चलिए विस्तार से जान लेते हैं, तो आप लोग अंत तक देखिएगा, पूरी जानकारी आपको हम बताने वाले हैं जिनका अभी तक किसी भी कारणवश से उनका एडमिशन नहीं हुआ है। तो देखिए यहाँ पर बताया गया कि पाटलिपुत्रा विश्वविद्यालय ने एक बार फिर स्नातक सत्र 2021-24 में नामांकन के लिए तिथि बढ़ा दी है। यह तीसरी बार है जब तिथि बढ़ाई गई है, क्योंकि कई कॉलेजों में सीट अभी भी खाली है। प्रचार एवं कई छात्र संगठनों के अनुरोध पर सत्र के लिए तिथि को एक बार और बढ़ाकर 31 अक्टूबर से 3 नवंबर के बीच पोर्टल खोला जा रहा है। यानी कि देखिए आपको यहाँ पे 31 अक्टूबर से यहाँ पर देखिए प्रचार और कई छात्र संगठन है जो कि स्टूडेंट लीडर है, उन्होंने अनुरोध किया था। तो यहाँ पर देखिए patliputra university की तरफ से फाइनली आपका डेट जारी कर दिया गया है, 31 अक्टूबर से 3 नवंबर के बीच आपको पोर्टल खोला जा रहा है और आप लोग इसके लिए फ्रेश आवेदन कर सकते हैं। जिन छात्रों ने अब तक नामांकन नहीं लिया है वे जल्द से जल्द नामांकन के लिए अप्लाई कर दे। विश्वविद्यालय के student welfare dean professor A K Nag के अनुसार छात्रों के लिए यह अंतिम मौका होगा। और इसके बाद दोस्तों आप लोगों का किसी भी आपको यहाँ पे टाइम नहीं दिया जाएगा, डेट नहीं दिया जाएगा, ये अंतिम मौका है। तो जो भी छात्र आवेदन नहीं कर पाए हैं तो जल्द से जल्द आवेदन कर पाए। किस तरह से आवेदन करना है इसका वीडियो मैंने पहले ही बना दिया हूँ, आप लोग उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग देख पाएंगे। और आपको यहाँ पे आई बटन में भी आपको उसका लिंक हम दे देंगे, उसी को देखकर आप लोग स्टेप बाय स्टेप आप लोग आवेदन कर सकते हैं। देखिए आपको यहाँ पर तृतीय विशेष मेरिट लिस्ट जारी किया गया है और उसके अनुसार आपका एडमिशन हो गया है। अब बात कर लेते हैं कि spot admission कब से कब तक होगा। तो देखिए तृतीय विशेष मेरिट लिस्ट मंगलवार को जारी कर दिया गया है, बुधवार को उक्त लिस्ट के अनुसार नामांकन शुरू हो जाएगा। छात्र 30 अक्टूबर तक नामांकन ले सकते हैं, यानी कि आपका विशेष तृतीय मेरिट लिस्ट के अनुसार 30 अक्टूबर तक इसका डेट रखा गया है। कॉलेज में जो भी कॉलेज आपका अलॉट किया गया है, कॉलेजों को निर्देश दिया गया कि नामांकन के तुरंत बाद वैलिडेट करें ताकि खाली सीटों की संख्या अगले राउंड के लिए मेंशन किया जा सके। मेरिट लिस्ट में जिन छात्रों को कॉलेज आवंटित किया गया है वही नामांकन लेना है। अब बात करें कि spot admission कब से कब तक होगा, तो देखिए यहाँ पर 31 अक्टूबर से आपको यहाँ पर डेट को दिया गया है एडमिशन के लिए, यानी कि 31 से 3 नवंबर के बीच है जो कि आप लोग आवेदन कर पाएंगे। उसके बाद ही आपका spot admission शुरू होगा। तो जो भी छात्र जिसका भी अभी तक किसी भी मेरिट लिस्ट में नामांकन नहीं हो पाया है तो spot admission बहुत जल्द आपका स्टार्ट होने वाला है। किस तरह से spot admission में नामांकन होगा इसके लिए मैं एक अलग से एक वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। तो आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए patliputra university के जितने भी यहाँ पे स्टूडेंट हैं, आप लोग सबसे पहले लेटेस्ट अपडेट देखना चाहते हैं, कोई भी नोटिफिकेशन आए, न्यूज आए, तो आपको टेलीग्राम पर सबसे पहले अपडेट हम कर देते हैं। तो आप लोगों को सबसे पहले क्या करना होगा कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे हर एक अपडेट आपको सबसे पहले दिया जाएगा। तो आप लोग प्लीज़ टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।